नमस्कार दोस्तों आव सी के चैनल में आपका स्वागत है आज हम दो रंग का ये खुपसुरस सा डेजाइन बनाएंगे जिसे आप बच्चो के स्वेटर में या किसी भी लेरीज प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं इसे बनाने के लिए हम even नमबर में कितने भी फंदे ले सकते हैं बॉर्डर बनाने के बाद हम पहरी लाइन में सभी फंदे सी धाबुनते हुए दूसरी साइड में आ जाएंगे ये design wrong side से शुरू होता है तो design का पहला line और wrong side wrong side में हम दूसरा color attach कर लेंगे फिर दो फंदा primary color से उल्टा और next अगला दो फंदा secondary color से उल्टा तो इन ही चार फंदो को हमें पूरी line में दोहराना है दो फंदा primary color से उल्टा बुनना है और अगला दो फंदा secondary color से उल्टा तो इसी तरह पूरा करते हुए इसी तरह बुनते हुए पूरी line complete कर लेंगे दो फंदा primary color से उल्टा और दो फंदा secondary color से उल्टा डिजाइन का दूसरा लाइन और सामने से अब हम प्राइमरी कलर वाले दोनों फंदे उल्टा बुर लेंगे और अगले दो फंदे सेकंडरी कलर के हैं तो इन्हें हम सीधा बुर लेंगे अब कुन को अपनी तरफ लाएंगे अगले दो फंदे प्राइमरी कलर के हैं तो इन्हें हम उल्टा बुल लेंगे अब दो नो फंदो को 22 लाएं में उतारेंगे धागे को दूसरी तरफ करेंगे और दो नो फंदो को दाइने सलाएं में अब अगले दो फंदे सेकेंडरी कलर के हैं तो इन्हें हम सीधा बुर लेंगे अब ये अगले दो फंदे प्राइमरी कलर के हैं तो उन अपनी ओर करेंगे दोनों फंदों को उल्टा बुर लेंगे फिर दोनों फंदों को बाइस लाए में कर लेंगे धागे को दूसरी तरफ करेंगे फंदों को वापस दाइनिस लाए में अब अगले दो फंदे देखिए सेकेंडरी कलर के हैं तो इन्हें हम सीधा बुन लेंगे अगले दो फंदे प्राइमरी कलर के हैं उन अपनी वर करेंगे दोनों फंदो को उल्टा बुन लेंगे दोनो फंडों को 22 लाइमे करेंगे धागे को दूसरी तरफ वापस दाइनी स्लाइमे दोनो फंडों को करेंगे अगले दो फंडे secondary कलर के हैं तो उन्हें हम सीधा बनेंगे तो इन्ही चार फंडों को दूराते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे थार्ड रो में हम अपना फर्स्ट रो दोहराएंगे यानि जो जिस कलर से दिखाई दे रहा है उसी रंग से उल्टा बुन लेंगे तो दो फंदे प्राइमरी कलर से उल्टा और अगले दो फंदे सेकेंडरी कलर से उल्टा दो फंदे प्राइमरी कलर से उल्टा अगले दो फंदे सेकेंडरी कलर से उल्टा तो इन्ही दोनों फंदों को दुराते हुए पूरी लाइन कंप्लेट कर लेंगे फोर्थ रो और फ्रंट साइड तो प्राइमरी कलर से दो फंदे उल्टा बुनेंगे और फिर सेकेंडरी कलर के दो फंदे सीधा बुनेंगे और फिर उनको प्राइमरी कलर के उनको अपनी तरफ करेंगे और अगले दो फंदे देखिए, प्राइमरी कलर के हैं, तो इन्हें हम उल्टा बुल लेंगे अब दोनो फंदो को 22 लाइं में लाएंगे, धागे को दूसरी तरफ करेंगे और दोनो फंदो को वापस दाइनी स्लाइपे अगले दो फंदे सेकेंडरी कलर के हैं उन्हें हम सीधा भूलेंगे तो इन ही चार फंदों को दूराते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे फिफ्थ रो और रांग साइज अब हम अपने उनका कलर बदल देंगे अब यहां पे हमारे प्राइमरी कलर से दो फंदे उल्टे हैं तो इन दोनों को हम सेकेंडरी कलर से उल्टा भूलेंगे अब यह अगले दो फंदे सेकेंडरी कलर से हैं तो इन्हें हम प्राइमरी कलर से उल्टा भूलेंगे तो दो फंदे सेकेंडरी कलर से उल्टा और अगले दो फंदे प्राइमरी कलर से उल्टा इनी चार फंदों को हम पूरी लाइन में दो राएंगे शिक्स्त रो और फ्रंट साइड तो सेकेंडरी कलर वाले दोनों फंदे सीधा बुनेंगे और ये primary color वाले दोनों फंदे उल्टा बुलनेंगे दोनों फंदों को 22 लाई में करेंगे उनको दूसरी तरफ करेंगे दोनों फंदों को वापस 20 लाई में और अगले दो फंदे secondary color से है तो उन्हें हम सीधा बुलनेंगे अगले दो फंदे primary color के है तो इन्हें हमें उल्टा बुलना है इसलिए उन अपनी ओर करेंगे दोनों फंदों को उल्टा बुलनेंगे फिर दोनों फंदों को 22 लाइं में कर लेंगे उनको दूसरी तरफ करेंगे फंदों को वापस 19 लाइं में अगले दो फंदे सीधे हैं इन्हें हम सीधा बुलनेंग सात्वी लाइन में हम फिर अपने पांशवे लाइन को दूराएंगे यानि दो फंदा सेकेंडरी कलर से उल्टे और फिर दो फंदा प्राइमरी कलर से उल्टा तो इन ही चार फंदों को हमें पूरी लाइन में दूराना है तो इन ही चार फंदों को दूराते हुए मैंने पूरी लाइन कम्प्लीट कर लिया है अब डिजाइन का आठवा लाइन और सामने से आठवे लाइन में हम अपने छठे लाइन को ही दूराएंगे यानि सेकेंडरी कलर वाले दोनों फंदे हमें सीधे बुनने हैं और प्राइमरी कलर वाले दोनों फंदे उल्टा फिर दोनों फंदों को 22 स्लाई में चलाएंगे उनको दूसरी तरफ और फंदों को वापस दाइन स्लाई में तो इन्ही चार फंदों को हमें पूरी स्लाई में दूराना है सेकेंडरी कलर वाले दोनों फंदे सीधा बुनना है और प्राइमरी कलर वाले दोनों फंदे उल्टा फंदों को बाइस स्लाई में चढ़ाएंगे उनको दूसरी तरफ फंदों को वापस दाइनिस लाइन है तो इन्ही चारों फंदों को दूराते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे तो लाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ तो देखिए फ्रेंट्स इन्ही आठो लाइनों को हमें दूराना है और डिजाइन बनता चला जाएगा तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो कृप्याई से लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने श्तेदारों में शेयर करें बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नाटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद